नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है इसका हम HPGK का सेक्शन डिस्कस करेंगे और थोड़ा डिटेल से डिस्कस करेंगे ताकि आपको जो है आपके आने वाले एग्जाम में थोड़ी सी हेल्प मिल सके। क्वेश्चन नंबर 45 से अभी हम स्टार्ट करेंगे। हर एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। बोलता है which European traveller called Lahaul in 1873 as the valley of glacier. तो बोलते हैं कि लाहौल को 1873 में वैली ऑफ ग्लेशियर, इनकी ग्लेशियरों की घाटी किसने कहा था? तो अगर हम लाहौल की बात करें तो लाहौल को वैली ऑफ ग्लेशियर कहा गया था एंड्रयू विल्सन के द्वारा। ऑप्शन बी सही आंसर है। पहला क्वेश्चन ये बना। दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि कब कहा था, तो 1873 में कहा था, ये साफ साफ यहाँ पर लिखा गया है। अब दो क्वेश्चन तो ये क्लियर हो गया। अगर हम लाहौल की बात करें स्पेसिफिक रूप से, देखो लाहौल स्पीति जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें ये दो अलग अलग घाटियाँ हैं। लाहौल घाटी अलग है, स्पीति घाटी अलग है। लाहौल स्पीति का जो हेडक्वार्टर है वो केलोंग में स्थित है। लाहौल स्पीति को जो है वो दर्रे का देश भी कहा जाता है। और राहुल सांकृत्यायन ने जो था वो लाहौल को जो था वो देवताओं की भूमि कहा था, ये भी आप ध्यान रखिए। लाहौल स्पीति में हिमाचल का सबसे बड़ा ग्लेशियर आता है जिसका नाम है बड़ा सिगड़ी ग्लेशियर। तो आपने ध्यान रखना है कि कैप्टन हारकोर्ट ने 1869 में जो था वो सिगड़ी ग्लेशियर को जो था वो पार किया था। ये भी आपने ध्यान रखना है कि हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है, ये तो आपको पता ही है। तो लाहौल स्पीति के बारे में ये बेसिक क्वेश्चन है बिल्कुल जो आपने डिस्कस किया यहाँ से। 46 नंबर क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं who was the chief of the Gorkha forces which attacked Kangra princely state in 1805 1805। तो बोलते हैं 1804 1805 में कांगड़ा रियासत पर आक्रमण करने वाली गोरखा सेना का सेनापति कौन था? जिन्होंने अटैक किया था उस सेना का सेनापति था अमर सिंह थापा। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अमर सिंह थापा जो था ये सेनापति था इनका। 1804-5 में इन्होंने अटैक किया था, ये भी ध्यान रखिए। आपको पता है संसार चंद जो था वो कहलूर पर आक्रमण करता रहता था, तो कहलूर यहाँ से तंग आ गया था। कहलूर के शासक ने क्या किया, कहलूर के शासक ने जो था वो गोरखा गोरखाओं को बुलाया, गोरखा लीड गोरखाओं को लीड कर रहे थे अमर सिंह थापा। तो वो अपने सेना को लेकर यहाँ पर आकर पहुँच गए और इन्होंने जो था वो कांगड़ा यानी कि संसार चंद के ऊपर 1804 1805 में आक्रमण किया था। ये इस युद्ध में क्या हुआ था, इस युद्ध में संसार चंद की हार हुई थी। ये युद्ध महल मोरिया नामक स्थान पर हुआ था। महल मोरिया हमीरपुर में पड़ता है। अब जब संसार चंद की हार हो गई तो संसार चंद महल मोरिया से जा भागा और कांगड़ा किले में जाकर उसको शरण लेनी पड़ी। कई वर्षों तक वो कांगड़ा किले में ही जो था वो छुपा रहा और अमर सिंह थापा जो था वो कांगड़ा किले को घेर कर जो था वो बैठ गए थे, परंतु कांगड़ा किले को प्लंडर नहीं कर पाए। फिर बाद में चलकर संसार चंद ने सहायता ली थी महाराजा रणजीत सिंह की और इनके बीच में संधि भी हुई थी जिसको ज्वालामुखी की संधि कहा जाता है। ये संधि 1809 में हुई थी। पूछा जाता है कि ज्वालामुखी की संधि कब हुई थी, 1809 में हुई थी। संसार चंद जो कांगड़ा के राजा थे और महाराजा रणजीत सिंह के बीच में ये संधि हुई थी, ये भी ध्यान रखना है। 47 नंबर क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं who founded the princely state Bhajji in Himachal Pradesh. तो बोलते हैं भज्जी रियासत की स्थापना किसने की थी? जो भज्जी रियासत की इसकी स्थापना की गई थी राजा चारू के द्वारा। ऑप्शन डी चारू जो है वो सही आंसर है।
भज्जी प्रिंसली स्टेट के बारे में क्वेश्चन जान लेते हैं थोड़े से। पहला क्वेश्चन, इसके संस्थापक कौन थे? राजा चारू उसके संस्थापक थे। इसकी कैपिटल कहाँ पर थी? इसकी कैपिटल सुन्नी में थी। और इसके अंतिम शासक कौन थे? इसके अंतिम शासक थे भज्जी रियासत के राणा रामचंद्र पाल। इनका नाम आपने ध्यान रखना है। और भज्जी 1948 में जो था वो तहसील बनाकर जो था वो महासू में जो था वो मिला दी गई थी। प्रेजेंट टाइम में भज्जी जो है वो सुन्नी तहसील का एक भाग है, ये भी आपने ध्यान रखना है। हिमाचल की कुछ और रियासतें रिवाइज कर लीजिए और उनकी स्थापना किसने की थी वो आप रिवाइज कर लीजिए। दारकोटी रियासत की स्थापना राजा दुर्गा सिंह ने की थी। देलट रियासत की स्थापना राजा पृथ्वी सिंह ने की थी। जुब्बल रियासत की स्थापना राजा करमचंद ने की थी। क्योंथल रियासत की स्थापना राजा गिरिसेन ने की थी। दत्तारपुर रियासत की स्थापना राजा दत्तार चंद ने की थी। और सिब्बा रियासत की स्थापना राजा शिवराम चंद ने की थी। महलोग रियासत की स्थापना राजा वीरचंद ने की थी। और कुनिहार रियासत की स्थापना राजा अभोज देव ने की थी। कुनिहार रियासत लास्ट टाइम क्लर्क सेक्रेटरीट के एग्जाम में पूछी भी गई थी, तो अभोज देव ने इसकी स्थापना की थी, ये आप ध्यान रखिए। तो ये छः सात रियासतें मैंने आपको बताई, इन सभी को ध्यान रखिए, इनकी स्थापना किस किस ने की थी ये भी आपने ध्यान रखना है। 48 नंबर क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं when Kangra princely state of Himachal Pradesh came under the possession of British. तो बोलते हैं अठारह सौ सत्तावन जो कांगड़ा की जो रियासत थी वो कब अंग्रेज़ों के अधीन आई थी? अंग्रेज़ों के अधीन ये आई थी कब? After the revolt of 1857। तो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसके बाद कांगड़ा रियासत जो था वो अंग्रेज़ों के अधीन आ गई थी, ये आपने ध्यान रखना है। अगर हम यहाँ से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात करें इन टर्म ऑफ हिमाचल प्रदेश, तो आपने ध्यान रखना है कि अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ तो हुआ था तो उस टाइम बुशहर रियासत एकमात्र ऐसी रियासत थी जिसने अंग्रेज़ों का साथ नहीं दिया था। बुशहर के साथ से उस टाइम राजा शमशेर सिंह हुआ करते थे। इसी तरह कुल्लू रियासत जो थी उसके राजा हुआ करते थे उस टाइम प्रताप सिंह। इनके नेतृत्व में जो था वो इन लोगों ने एक विद्रोह किया था। अब इन्होंने कुछ लोगों के साथ मिलकर विद्रोह किया था, इसके पश्चात इनको गिरफ्तार कर लिया गया था और बाद में चलकर धर्मशाला में जो था इनको फांसी दे दी गई थी। ये कुल्लू के थे प्रताप सिंह, जिन्होंने जो था वो विद्रोह किया था, ये आप ध्यान रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन में जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ तो शिमला हिल्स के कमांडर थे, इनका नाम था जनरल एंसन, और यहाँ के जो डिप्टी कमिश्नर थे उनका नाम था लॉर्ड विलियम हे, उनका नाम भी ध्यान रखिए। और अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हिमाचल में हुआ उसमें क्या हुआ था, उसमें अंग्रेजों ने जो था वो पहाड़ी शासकों की सहायता से जो था इस आंदोलन को दबा दिया था। क्योंकि एक बुशहर ऐसी रियासत थी जिसने साथ नहीं दिया था, बाकी लगभग सारी रियासतें ऐसी थी जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था। तो ये लगभग आंदोलन जो था वो फेल हो गया था, दब गया था ये आंदोलन लगभग, ये आप कह सकते हैं। और इस आंदोलन के बाद कांगड़ा जो था वो ब्रिटिशर्स के अधीन आ गया था। 49 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं who was known as Pahadi Gandhi. तो पहाड़ी गांधी बाबा कांसी राम को कहा जाता है। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, ऑप्शन डी सही आंसर है। अब पहाड़ी गांधी बाबा कांसी राम को कहा जाता है, ये कहाँ से संबंध रखते थे? ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के डाडा सिबा देहरा गोपीपुर से जो था वो संबंध रखते हैं।
और क्वेश्चन बनता है कि पहाड़ी गांधी बाबा कांसीराम को जो था, बाबा कांसीराम को पहाड़ी गांधी की उपाधि किसने दी? तो पहाड़ी गांधी की उपाधि इनको दी गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। ये भी आप ध्यान रखिए, पहाड़ी गांधी बाबा कांसीराम का जन्म 1882 में हुआ था, ये भी आप ध्यान रखिए। 1943 में इनकी मृत्यु हो गई थी और इन्होंने जो था वो भग-, भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को फांसी मिलने के बाद इन्होंने ये कहा था कि वो काले कपड़े ही जो है वो धारण करेंगे, ये प्रण इन्होंने दिया लिया था, ये भी आप ध्यान रखिए। तो ये सारी बेसिक जानकारी थी। अगला क्वेश्चन भी देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं who conceived the idea of Nalwadi fair of Bilaspur in 1889। तो बोलते हैं बिलासपुर के नलवाड़ी मेले का आइडिया जो था वो किसने दिया था, कौन से राजा, कौन से थे, कौन थे उस टाइम? तो डब्ल्यू गोल्डस्टीन थे। ऑप्शन बी सही आंसर है। कब दिया था? 1889 में दिया था। नलवाड़ी मेला बिलासपुर के लुहणू ग्राउंड में होता है। लुहणू ग्राउंड सतलुज नदी के किनारे जो है वो स्थित है, ये ध्यान रखिए। डब्ल्यू गोल्डस्टीन थे कौन? तो डब्ल्यू गोल्डस्टीन जो था, ये आपने ध्यान रखना है कि ये सुप्रिटेंडेंट थे शिमला हिल स्टेट के उस टाइम। इन्होंने जो था ये आइडिया दिया था इस मेले का। ये कैटल फेयर होता है मुख्य रूप से। और किसी को ज़्यादा ही पूछना है तो पूछ लेंगे कि कौन से महीने में ये मेला मनाया जाता है, तो मार्च के महीने में ये मेला मनाया जाता है। आनंद चंद कौन थे? बिलासपुर के लास्ट राजा थे आनंद चंद, राजा आनंद चंद। और आनंद चंद ने जो किताब लिखी थी उसका नाम था Bilaspur past present and future, वो भी ध्यान रखिए। 51 में बोलते हैं the local deity of Mallana village of Kullu Jamlu देवता is personified as. तो बोलते हैं कुल्लू के मल्लाना गांव के लोक देवता जामलू को जो है वो किस रूप में सकारा जाता है, तो इनको जो है वो किस रूप में सकारा जाता है, आपने ध्यान रखना है कि इनको सकारा जाता है ऑप्शन ए ऋषि जगदम्बनी के रूप में। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। मल्लाना विलेज जो है वो कहाँ पर है? ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में स्थित है। कई बार पूछा जाता है कि मलाना, मल्लाना विलेज की स्पेसिफिसिटी क्या है, तो इसकी स्पेसिफिक बात ये है कि ये ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी मानी जाती है वर्ल्ड की। तो यहाँ से यही बना। अगला क्वेश्चन देखिए 52 में बोलते हैं rumal of which district of Himachal Pradesh are very famous. तो बोलते हैं रुमाल कहाँ का फेमस है? ऑप्शन ए चंबा का रुमाल बहुत फेमस है, मैं पहले भी बहुत बार बता चुका हूँ। अब चंबा का रुमाल फेमस है, आपने क्या ध्यान रखना है? आपने ध्यान रखना है कि चंबा में है भूरी सिंह म्यूजियम। भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना 1908 में की गई थी, राजा भूरी सिंह के नाम पर इसका नाम रखा गया है। चंबा रुमाल की बात करें तो चंबा रुमाल जो है कई बार पूछा जाता है कि महेशी देवी जो है वो किससे जुड़ी हुई है। महेशी देवी जो है वो जुड़ी हुई है चंबा रुमाल से। इनको national award for master craftsman भी दिया गया था 1965 में, ये भी आपने ध्यान रखना है। और अभी हाल फिलहाल में चंबा रुमाल के लिए एक लेडीज़ को जो है वो पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया है, उनका नाम है ललिता वकील। तो ललिता वकील का नाम भी आपने ध्यान रखना है। तो यहीं से इतना ही बना। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं अगले क्वेश्चन में in which year Kuth cultivation was introduced in Lahaul district of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं लाहौल डिस्ट्रिक्ट जो हिमाचल प्रदेश का है, यहाँ पर कुठ की खेती कब शुरू की गई थी? तो लाहौल डिस्ट्रिक्ट में कुठ की खेती 1925 में स्टार्ट की गई थी। ऑप्शन ए सही आंसर है।
अब 1925 में यहाँ पर की गई कुट की खेती स्टार्ट, आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर आलू की खेती किसने शुरू करवाई थी? तो 1857 में ए डब्ल्यू हाइड के द्वारा यहाँ पर आलू की खेती जो था वो शुरू करवाई गई थी। लाहौल स्पीति के लाहौल स्पीति में पहला पोस्ट ऑफिस कब खोला गया था? तो लाहौल स्पीति के हेडक्वार्टर जो कौन सा है वो केलोंग है। केलोंग में जो था वो पहला पोस्ट ऑफिस खोला गया था। कौन से ईयर में खोला गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है, 1869 में यहाँ पर पहला पोस्ट ऑफिस खोला गया था, ये भी ध्यान रखना है। लाहौल स्पीति के काजा में, काजा में जो था वो स्कूल खोला गया था 1932 में, और काजा में जो था एक पोस्ट ऑफिस की शाखा खुली थी 1939 में, वो भी ध्यान रखनी है। और लाहौल स्पीति आपको पता है इन टर्म ऑफ एरिया जो है वो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, और लाहौल स्पीति से जो है वो विधानसभा की एक सीट जो है वो आती है। अगला क्वेश्चन देखिए 54 नंबर क्वेश्चन, बोलते हैं the government Ayurvedic college in Himachal Pradesh is located at which place. तो बोलते हैं हिमाचल प्रदेश में सरकारी आयुर्वेदिक कॉलेज कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है पपरोला में, ऑप्शन डी पपरोला सही आंसर है। पपरोला कहाँ पर पड़ता है? तो पपरोला जो है ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ता है, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगर कुछ और कॉलेजेस के बारे में मैं आपको बताऊं तो आपने ध्यान रखना है कि doctor Rajendra Prasad government medical college Tanda में स्थित है। Doctor Yashwant Singh Parmar government medical college Nahan में स्थित है। Doctor Radhakrishnan government medical college Hamirpur में स्थित है। Pandit Jawaharlal Nehru government medical college Chamba में स्थित है। Shri Lal Bahadur Shastri government medical college Mandi में स्थित है। इन सभी कॉलेजेस के बारे में ध्यान रखिए, सारे मेडिकल कॉलेज हैं। और आईजीएमसी का Indira Gandhi government medical college का तो आपको पता ही है, उसके बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत भी नहीं है। और hydro engineering college Himachal Pradesh में कहाँ पर स्थित है, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि hydro engineering college Himachal Pradesh में कहाँ पर स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोलते हैं Mangal Singh Patial an Indian National Army soldier was from which district of Himachal Pradesh. तो मंगल सिंह पटियाल जो इंडियन नेशनल आर्मी के एक सैनिक थे, वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंध रखते थे? तो ये हमीरपुर जिले से संबंध रखते थे। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है 55 का। अब मंगल सिंह पटियाल के बारे में आपको पता चल गया कि ये कहाँ से संबंध रखते थे, हमीरपुर से संबंध रखते थे। अब देखो यहाँ से ज़्यादा कुछ मैं आपको क्या बताऊँ, तो यहाँ से मैं आपको परमवीर चक्र के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे सकता हूँ। सबसे पहली बात, परमवीर चक्र हिमाचल में दिया गया था मेजर सोमनाथ शर्मा को। ये कांगड़ा जिले से संबंध रखते थे। 1947-48 का जो इंडो पाक वॉर हुआ था वहाँ पर इन्होंने अपना बहुत अहम योगदान दिया था। उसके बाद मेजर धन सिंह थापा, ये कहाँ से संबंध रखते हैं? शिमला से संबंध रखते हैं। जो इंडो चाइना वॉर 1962 में हुआ था उसमें सहयोग के लिए इनको ये दिया गया था। कैप्टन विक्रम बत्रा का नाम ध्यान है आपको, तो वो है कांगड़ा के। 1999 में जो कारगिल वॉर हुआ था, ऑपरेशन विजय में इन्होंने अपनी अहम भूमिका निभाई थी। राइफलमैन संजय कुमार, ये बिलासपुर जिले से संबंध रखते हैं और इनको भी 1999 में ही ये अवार्ड दिया गया था, ये भी आपने ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं the Sutlej does not flow through which district of Himachal Pradesh. तो सतलुज नदी कौन से जिले से होकर नहीं बहती है? सतलुज नदी सिरमौर से होकर नहीं बहती है, यह आपने ध्यान रखना है। बाकी सतलुज नदी की बात करें तो सतलुज नदी का वैदिक नाम सबसे पहले पता होना चाहिए, तो सतुद्री इसका वैदिक नाम है। इसकी जो निकलने की जगह है वो रक्सताल झील जो कि मानसरोवर लेक या फिर तिब्बत कश्मीर कहीं पर स्थित है, वहाँ से ये निकलती है। ये हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी भी है, ये आपने ध्यान रखना है। ये हिमाचल प्रदेश में एंटर करती है शिपकिला के समीप और ये बिलासपुर ज़िले में एंटर करती है कसोल के समीप और डिस्ट्रिक्ट शिमला में ये चौरा के समीप जो है जो है शिमला में एंटर करती है। सतलुज नदी पर जो है वो भाखड़ा डैम बना हुआ है, 1963 में ये जो था वो कंस्ट्रक्ट किया गया था। और इसके अलावा हिमाचल में पांच नदियां बहती हैं, ब्यास नदी जिसका वैदिक नाम अर्जिका है, चेनाब नदी जिसका वैदिक नाम अस्किनी है, रावी नदी जिसका वैदिक नाम पुरुषानी है, यमुना नदी जिसका वैदिक नाम कालिंदी है। इन नदियों के नाम ज़रूर ध्यान रखें, खास करके वैदिक नाम जो मैंने आपको बताए। बाकी अगर और भी अच्छा रिवीजन आपको करना है तो सौ क्वेश्चन HPGK के हमने एक साथ डिस्कस किए हैं, सौ जो क्वेश्चन हमने हिस्ट्री के डिस्कस किए हैं, दो सौ क्वेश्चन हमने ओवरऑल भी डिस्कस किए हैं एक पेपर की तरह, वो सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। उन सभी को आप एक अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं, अपनी तैयारी को एक अच्छी शेप दे सकते हैं। TEST SERIES का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसको भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपनी तैयारी को एक अच्छी शेप दे सकते हैं। बाकी टेलीग्राम पर ज्वाइन करने के लिए अपना टेलीग्राम ओपन करना, वहाँ से सर्च करना इस तरह से at the rate all exam thirty one, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। बाईस हज़ार चार पाँच सौ से अधिक लोग जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ जाइए अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं। आने वाले exam में डेफिनेटली हेल्प मिलेगी, जैसे कि पहले भी मिलती रही है। तैयारी कर रहे हैं HPSSC CLERK SECRETARIAT post code nine six two की, तो आपके लिए एक अच्छा मौका है, आप TEST SERIES जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसमें आपको फुल लेंथ TEST SERIES मिलेंगी दस, जिसमें दो सौ क्वेश्चन होंगे जैसे exam में होते हैं, उनको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। पाँच HPGK के स्पेशल टेस्ट होंगे, इनको भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और प्रीवियस ईयर क्लर्क के भी जो है वो पाँच पेपर होंगे विद फाइनल आंसर की, इनको भी आप जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपनी स्टडी को जो है एक अच्छी शेप दे सकते हैं। इस TEST SERIES का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, कमेंट बॉक्स में भी है और आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा। TEST SERIES आपको पीडीएफ की फॉर्मेट में जो है वो आपके मेल में सेंड कर दी जाएगी। जब भी आप इसको अवेल करना चाहें तो नीचे लिंक में जाकर आप अवेल कर सकते हैं। पीडीएफ की फॉर्म में आप टेस्ट को, हर एक टेस्ट को प्रैक्टिस कर सकते हैं और आने वाले exam में अपनी एक सीट पक्की कर सकते हैं। तो लिंक बता दिया है आपको कहाँ पर मिलेगा। Thank you.